Hello everyone, welcome to abhipedia powered by abhimanu IAS। और CSAT की आज के क्लास के अंदर हम डिस्कस करने वाले काफ़ी important topic that is data interpretation. और डाटा इंटरप्रिटेशन के अंदर भी हम क्या डिस्कस करने वाले हैं, आज Line Chart डिस्कस करेंगे। सभी को पता है Line Chart पे क्वेश्चन बनता है CSAT के अंदर। हाँ जी, CSAT के अंदर डाटा इंटरप्रिटेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और अब डाटा इंटरप्रिटेशन की अगर हम बात करें तो वहाँ पे Line Chart भी इंपॉर्टेंट है, पाई चार्ट भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हाँ जी, लाइन हो गया, पाई हो गया, या इसके अलावा आपके पास बार ग्राफ हो गया, डाटा टेबल होगी, all are very important. Okay, तो लास्ट क्लास के अंदर मैंने आप लोगों के साथ में डिस्कस किया था पाई चार्ट। आज के क्लास के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं Line Chart. तो Line Chart again very important है। तो जब भी आप Line Chart की अगर हम बात करते हैं तो देखो नाम से ही माइंड में आ रहा है लाइन, that means कि डाटा जो है हमारा वो बाय लाइन रिप्रेजेंट हो रहा है, ठीक है। अब उस डाटा को हमने इंटरप्रेट करना है कि आपके पास में एक्स एक्सिस वाई एक्सिस के अंदर जो डाटा गिवन है that is representing by line, और उस लाइन से कोई पर्टिकुलर पॉइंट के ऊपर डाटा कितना है, ठीक है। अब वो डाटा जब मुझे मिल गया तो उस डाटा को मैंने यूज करना है मेरे क्वेश्चन के अंदर कि उस क्वेश्चन के अंदर उस डाटा को मैं कैसे यूज करूंगी। ओके, यही सब हम करेंगे। तो देखिए कुछ एग्जाम्पल के साथ में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो देखो जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आपके पास में एक DI गिवन है, ठीक है। क्या है आपके पास में, हाँ जी, यहाँ पे जो डाटा है वो लाइन से रिप्रेजेंट हो रहा है, सभी को दिखाई दे रहा है, तीन लाइंस दिखाई दे रही है। एक आपके पास में रेड कलर की लाइन है, एक ब्लू है और एक ग्रीन कलर की लाइन है, ठीक है। अब सबसे पहला जो काम है, जब भी आप कोई भी DI देखते हो एग्जाम में तो करना क्या है, सबसे पहले ये देखना है कि ये DI क्या रिप्रेजेंट कर रही है, लाइंस क्या रिप्रेजेंट कर रही है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो इंस्ट्रक्शंस गिवन है आपके पास में क्या, yes, cost of three different fruits, cost of three different fruits in rupees per KG in five different city. अलग अलग पांच सिटीज के अंदर जो कॉस्ट है फ्रूट्स की वो गिवन है। और जो रेड लाइन है वो रिप्रेजेंट कर रही है एप्पल को, सॉरी रेड नहीं ब्लू लाइन, ब्लू रिप्रेजेंट कर रही है एप्पल को, रेड रिप्रेजेंट कर रही है गावा को, और इसके अलावा जो ग्रीन है वो रिप्रेजेंट कर रही है ग्रेप्स को। ओके, क्लियर। अब यहाँ पे अलग अलग सिटीज है, जलंधर, दिल्ली, चंडीगढ़, होशियारपुर एंड रोपड़। अब देखिए क्वेश्चन क्या है यहाँ पे, देखो कह रहा है in which city is the difference between the cost of 1 KG of apple and 1 KG of guava is second lowest. Second lowest किन के अंदर, अब किन किन का डिफरेंस क्या है उसने, apple and guava, apple and guava. अब देखो apple means blue line check करनी है, गावा मीन्स रेड चेक करनी है। अब देखो अगर हम बात करते हैं जलंधर की, तो जलंधर में डिफरेंस देखिए, ये जो दो लाइंस हैं ये कितना डिफरेंस है हमारे पास में, 20 का डिफरेंस है। तो यहाँ से या तो आप वैल्यू लेके डिफरेंस फाइंड आउट कर लो कि भाई ये 60 है, ये 160 है, that means कि 100 का डिफरेंस। ये देखो ना इस लाइन पे जब जाएंगे तो ये क्या है, 60 आ रहा है ना, that means ये 60 है। ये देखो ये कितना 160 है, that means कि 160 है। डन, तो 100 का डिफरेंस है। दूसरा अगर वैसे भी देखे तो क्या है, ये 20 हो गया, 20 20 20 20, that means कि 100 का डिफरेंस है।
ओके, अब दूसरे में अगर हम चेक करें तो यहाँ पे दिल्ली के अंदर आप देखो कितने का डिफरेंस है, 40 का डिफरेंस है, ठीक है। यहाँ पे आप देखिए कितने का डिफरेंस है, 60 का डिफरेंस है। यहाँ पे देखिए डिफरेंस कितने का है आपके पास में, 60 का डिफरेंस है। ये है आपके पास 20 का डिफरेंस। डन, इतने का ही डिफरेंस आ रहा है। अब यहाँ पे क्वेश्चन के अंदर क्या पूछा गया है, सेकंड लोवेस्ट कितना है, ठीक है ना। तो अगर हमारे पास लोवेस्ट पूछा जाता तो आंसर आ जाता रोपड़, बट सेकंड लोवेस्ट है तो सेकंड लोवेस्ट किसका है, हाँ जी सेकंड लोवेस्ट है दिल्ली का। सो आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पे आपके पास में, Delhi will be the correct answer. Okay, हाँ जी, किसी को कोई डाउट इसके अंदर? हाँ जी, कोई डाउट इसके अंदर? क्लियर है सभी को? नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेम DI पे, कह रहा है cost of 1 KG of guava, cost of 1 kg of guava is approximately what percent of the cost of 2 kg of grapes in Chandigarh? Yes, guava in Jalandhar, guava in Jalandhar, that means कि रेड लाइन के अंदर जालंधर के अंदर हमने चेक करना है, तो ये कितना आ रहा है 60, ठीक है, कितना आ रहा है 60, कितना 1 केजी का है इसने, तो 1 केजी कितने रुपए का हो गया, 60 का हो गया, सिंपल सा पॉइंट है। दूसरा हमने चेक करना है ग्रेप्स इन चंडीगढ़, चंडीगढ़ ये है, ग्रेप्स ये है, ठीक है, कितने रुपए का है, 90 का। अब उसने कहा 2 केजी ऑफ ग्रेप्स, तो 2 केजी कितने का हो गया, यस 2 केजी हो गया आपके पास में 190 का, सॉरी 180 का हो गया। क्लियर। अब हमें फाइंड आउट करना है कितना परसेंट है, तो यहाँ पे अपने पास में जो परसेंटेज आ जाएगी वो कितनी आ गई, yes this is 60 divided by 180, कितना आ गया आपके पास में, यस दिस इज 33%, 33.33%। अब यहाँ पे क्वेश्चन के अंदर अप्रोक्सीमेट गिवन है, that means approximate means near by value लेनी है तो 33 ले सकते हो, 34 ले सकते हो आप, तो ऑप्शन के अंदर 34 गिवन है, सो you can take 34। Okay, हाँ जी, बताइए किसी को कोई भी डाउट हो। देखिए अगर कोई भी डाउट आता है in that case you can comment in the comment section. ये हमारा एक फ्री वार्म अप कोर्स है, इसके अंदर अभी क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का पोर्शन हम डिस्कस कर रहे हैं, उसके बाद लॉजिकल रीजनिंग करेंगे, इंग्लिश करेंगे, मीन्स CSAT का आपका पूरा सिलेबस है हम कवर करने की कोशिश कर रहे हैं इस फ्री वार्म अप के थ्रू। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन रहे हैं पहले हम डिस्कस कर रहे हैं उन्हीं टॉपिक्स को जो इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ओके, तो फ्री वार्म अप कोर्स का डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, you can join free warm up course by the description. Okay, link पे जाएंगे, वहाँ पे 100% डिस्काउंट को आपने अवेल करना है तो आपको ये कोर्स अवेल हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में एक दूसरा भी कोर्स है प्रीवियस ईयर की सीरीज का, जिसके अंदर हमने पूरे 6 ईयर्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डिस्कस किया है, तो वो भी आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है, तो आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, तो आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, हाँ जी, क्वेश्चन में कोई डाउट हो किसी को? बिल्कुल क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, कह रहा है कि what is the total amount will Ram pay to to the shopkeeper for purchasing 3 KG of apple and 2 KG of guava in Delhi. Delhi के अंदर, दिल्ली में आते हैं हम और यहाँ पे हम देखते हैं प्राइस कितना है। तो यहाँ पे देखिए कि 3 KG of apple, apple means blue one, यहाँ पे ये है एक सौ तीस रुपए का, ठीक है। और क्या है आपके पास में गावा इन दिल्ली, दिल्ली के अंदर अपने पास में गावा है बाई रेड, तो ये हो गया आपके पास में नाइन्टी रुपीज का। अब उसने क्या कहा, three K G, three K G of apple, three K G of apple कितने का हो गया, one thirty into three, that means कि थ्री नाइन्टी रुपीज का, ठीक है। अब दूसरा हमने ग्रेप्स देखने हैं, हाँ, दूसरा है हमारे पास गावा, टू के जी ऑफ गावा कितने का हो गया, ninety into two, that means कि वन एट्टी का। तो टोटल कितना पे करना पड़ेगा, टोटल कितना पे करेगा, हाँ जी दोनों का एडअप कर दोगे ये आ जाएगा आपके पास में पाँच सौ सत्तर। सिंपल, कितना आ गया, five seventy will be the correct answer. जितना किलो उसके साथ में पर केजी का कॉस्ट जो है हम मल्टीप्लाई कर देंगे। हाँ जी, नेक्स्ट डी आई है। नेक्स्ट डी आई यहाँ पे देखो क्या है आपके पास में, what is the ratio between the total number of students studying in MCA from all the, yes next है आपके पास में, पहले इंस्ट्रक्शन एक बार रीड कर लेते हैं। क्या number of student studying in different course from three different institute. जो हमारी Line Chart है क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि थ्री डिफरेंट इंस्टीट्यूट्स का डाटा रिप्रेजेंट कर रहा है। यहाँ पे स्टूडेंट का studying in different courses, courses क्या है, MCA, MMS, PGDBM, MSc, BTech and B pharma. Okay, अब यहाँ से हमने डाटा लेना नंबर ऑफ स्टूडेंट्स का। तो अब क्वेश्चन क्या है, what is the ratio between the total number of students studying in MCA from all the three institutes, ये तीनों के तीनों इंस्टीट्यूट्स का एमसीए का, ठीक है जी, MCA, and the total number of students studying in MSc, MSc कहाँ पे है, ये है, फ्रॉम ऑल द थ्री इंस्टीट्यूट, ये आपको फाइंड आउट करना है, ठीक है। अब सबसे पहला काम क्या है कि वहां से हमने डाटा पिक करना है कि भाई डाटा क्या है। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि एमसीए का अगर हम देखें तो ये देखो जो डिफरेंस आ रहा है ना बच्चे दो लाइंस के बीच में, ये कितना है वन फिफ्टी का है। That means कि जो वन वैल्यू मिड वैल्यू होगी वो होगी वन थर्टी, उससे नीचे दो वैल्यूज, ऊपर दो वैल्यूज, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, अगर हम देखें यहाँ पे वन टेन आएगा तो ये ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी और ये हो गया फिफ्टी, तो कितना आ गया आपके पास में वन ट्वेंटी, plus 130 plus 140। Okay, same भी अगर हम एमएससी का फाइंड आउट करते हैं तो एम, एमएससी का देखिए कितना है, ये कितना है आपके पास में 210, 210, 230 एंड 250। ठीक है, तो कितना हो गया 210 प्लस 230 प्लस 250। ओके, टोटल करेंगे तो ये वैल्यू आ गई आपके पास में, yes this will be 390 and this is 690। Cancel out करोगे 13 रेशियो 23। आंसर कितना आ गया आपके पास 13 रेशियो 23। हाँ जी बताइए, क्लियर? हाँ जी, कोई डाउट? कोई डाउट कुछ नहीं करना, जस्ट सिंपल क्या देखना है, यहाँ से डाटा पिक करना आना चाहिए आपको, जो डाटा है उस डाटा को यूज कर लो फर्दर। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, चलो हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है अपने पास में, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या नेक्स्ट है हमारे पास। आ, क्या कह रहा है कि number of student studying MMS from institute X, MMS from institute X, MMS कहाँ है हमारे पास में, yes this is MMS and institute X is this one. ठीक है, तो ये वैल्यू कितनी है हमारे पास में 220 आ गया। Is what percent of the total number of students studying in all the 6 courses together from the same institute. Same institute means क्या कह रहा है वो, इंस्टीट्यूट एक्स का ही डाटा आपको उठाना है सभी इंस्टीट्यूट्स के लिए। ठीक है, अब सभी के लिए देख लेते हैं हमारे पास में। पहले तो ये हमारे पास एक्स का डाटा है एमएमएस का, ठीक है, ये कितना है 220। ठीक है, अब हम एक्स का टोटल लेना है हमने, टोटल देखते हैं। यस, यहाँ पे देखिए ब्लू लाइन को आप ध्यान से, तो यहाँ पे हो गया, ये हो गया 120, ठीक है, ये 220 हो गया बेटा, ये हो गया हमारे पास में 160, ठीक है, और ये देखिए ये हो गया 210, ये हो गया हमारे पास 160, ठीक है, और ये हो गया आपके पास में, आ, 140, 140 हो जाएगा, आ, बीच में आ रहा है ना, यस 130 हो जाएगा। ओके, इसको सबको टोटल कर लेंगे, टोटल आ गया आपके पास में, यस 120 प्लस 220 प्लस 160 प्लस 210 प्लस 160 प्लस 130। ओके, इसका टोटल देखते हैं, ये हो गया आपके पास 500, 500, total will be 1000। Okay, now we want to find out percentage. Now it is very easy to find out the percentage. तो रिक्वायर्ड परसेंटेज यहाँ पे क्या आ जाएगी, ये फाइंड आउट करना आपको एमएमएस का 200, that means 22%। Okay, so answer will be 22%। Clear? हाँ जी, कोई डाउट इसके अंदर?
ओके, नेक्स्ट मूव करते हैं हम, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले, हाँ जी, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन उससे पहले, अगर आपको किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक के अंदर प्रॉब्लम आ रही है, CSAT के अगर आपको किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक में प्रॉब्लम आ रही है, चाहे वो आपका क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड है, लॉजिकल रीजनिंग है और जिसमें भी इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन, ओके, तो उसके अंदर आप उस पर्टिकुलर टॉपिक को ले सकते हो, आप उस पर्टिकुलर टॉपिक को ले सकते हो। फॉर एग्जांपल आपको नंबर सिस्टम में प्रॉब्लम आ रही है, you can take number system. Puzzles में प्रॉब्लम आ रही है, पजल्स, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में प्रॉब्लम आ रही है, reading comprehension, okay. Again further आप क्या कर सकते हो, वीडियो लेक्चर्स आप ले सकते हो। इसके अलावा अगर वीडियो लेक्चर, अगर कंसेप्ट क्लियर नहीं है, ठीक है, अगर कंसेप्ट क्लियर नहीं है in that case you video lecture आप ले सकते हो। अगर आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस की रिक्वायरमेंट है in that case you can take practice questions also. तो माइक्रो कोर्सेज काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं आपके प्रिपरेशन के लिए, ठीक है। तो जिन माइक्रो कोर्सेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, यस, माइक्रो कोर्सेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप कोई भी पर्टिकुलर माइक्रो कोर्स ले सकते हो, ठीक है। इसके अलावा सभी को पता है एग्जाम पास है, बिल्कुल ही एग्जाम आने वाला है, और CSAT इक्विवेलेंट आप, आपका इम्पोर्टेंट है जीएस के, क्योंकि बेशक से CSAT हम ये कह सकते हैं क्वालिफाइंग है, बट अगर क्वालिफाई नहीं हुआ तो फिर जीएस का कोई फ़ायदा नहीं रह जाएगा, वो आपको भी पता है अच्छे से, ठीक है। अभी आप इस स्टेज पे हो कि मुझे ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है, you know कि कितना इंपॉर्टेंट है। तो इसके अंदर खास करके जो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है CSAT के अंदर। इस बार आपने देखा, अगर 2020 का अगर आपने एग्जाम देखा है CSAT का, तो 43 क्वेश्चंस थे क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के अंदर से, तो आप यहीं से आइडिया लगा सकते हो कि कितना इंपॉर्टेंट बन जाता है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड। तो ज़्यादा टाइम मत लगाओ CSAT पे, बट कुछ टाइम तो आपको डिवोट करना ही पड़ेगा, ठीक है। आप ये मान के चलो कि डेली एक घंटा तो लगाना ही लगाना है आपको। तो आप पर्टिकुलर टॉपिक ले सकते हो माइक्रो कोर्सेज का। अगर आपको कंप्लीट की जरूरत है तो कंप्लीट कोर्स भी अवेलेबल है, यस, abhipedia की तरफ से CSAT का कंप्लीट कोर्स भी अवेलेबल है, जिसके अंदर आपका कंप्लीट सिलेबस कवर करवाया गया है। डन, यस, हाँ जी बच्चे, डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है। अगर कोई फिर भी प्रॉब्लम आती है आपको तो इन that case आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो, ओके, आपकी जो भी क्यूरीज है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करें फिर, हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। देखिए क्या है, क्या है, number of students studying in MSc and PGDBM together from institute X is approximately what percent of the total number of students studying in these two courses together from all the three institutes. हाँ जी, क्वेश्चन क्लियर है। Number of students MSc and PGDBM from institute X, ठीक है, फ्रॉम इंस्टीट्यूट X से आपको लेना है, तो MSc ये रहा आपके पास, ठीक है, और ये हो गया आपके पास में, yes, this is PGDBM, done. ये हो गया आपके पास 160, and this is 210। ठीक है, अब उसके बाद में कह रहा है कि what per is approximately what percent of total number of student studying all these three. यहाँ पे इसके भी तीनों लेने और इसके भी तीनों लेने। क्लियर है क्वेश्चन? बस अब तो कुछ नहीं रह गया क्वेश्चन के अंदर। सबसे पहले हमने एक्स इंस्टीट्यूट के टोटल करने हैं, कौन के एमएससी प्लस पीजीडीबीएम कितना हो गया 160 plus 210, this is 370। Okay, and now we want to take the total value of PGDBM for, from all the three institutes and BSc from all the three institutes. So total लेना है हमने, ठीक है। तो टोटल अगर हम करते हैं तो यहाँ पे अपने पास में वैल्यू क्या आ जाएगी, देखिए यस, इसको अगर हम देखते हैं this is 160, then 180 and 190। Okay, और अगर हम एमएससी को देखते हैं तो ये हो गया 210, 230 एंड 250। ठीक है, तो ये हो गया हमारे पास में 210 प्लस 230 प्लस 250। हाँ जी, टोटल करेंगे सभी का, जल्दी से टोटल करिए सभी का। ये हो गया आपके पास 0, 5 और 3 8, 9, 9 9 18, 18 और 14 हो गया ये आपके पास में उनतीस, तो ओके 220 आ गया, 1220 आ गया, डन। अब हमें क्या परसेंट, परसेंटेज फाइंड आउट करनी है, तो रिक्वायर्ड परसेंटेज आपकी क्या आ जाएगी, yes this is 370 divided by, अब आपको near by value find out करनी है तो यहाँ से देखो बारह तीन छत्तीस, थर्टी परसेंट के नियर बाई आ जाएगा, so this will be near by 30%। Okay clear, next देखते हैं। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, what is the respective ratio between the number of student studying in MSc, MSc and BTech together from institutes Y. Y का लेना है आपने किसका, MCA plus BTech and the number of student studying in BTech from institute Z, Z के बीटेक लेने हैं आपको। ओके, अब यहाँ पे देखो Y का, Y that means कि रेड लाइन से जो रिप्रेजेंट हो रहा है, एमसीए एंड बीटेक देखना है बेटा आपने। तो एमसीए कहाँ पे है, ये एमसीए है और ये आपका बीटेक, ये होगी वैल्यू कितनी, यस दिस इज, uh, 140। ठीक है, और अगर हम बीटेक का देखें तो ये हो जाएगा आपके पास में, yes this is 190, 190 that means 140 plus 190। अब जेड का देखते हैं हम बीटेक का, BTech Z, Z means green line, green line ये है आपके पास में, दैट मीन्स कि 210।
ओके, टोटल करिए, ये हो गया नौ और चार तेरह, थ्री से कैंसिल आउट हो गया, तीन सात इक्कीस, तो ratio will be eleven ratio seven. Yes, this is eleven ratio seven. Clear? हाँ जी, कोई डाउट? कोई डाउट कुछ नहीं, जैसे जो डाटा गिवन है ना उसको एक बार शॉर्ट फॉर्म में नोट डाउन कर लो और फिर वहां से डाटा पिक कर लो, उसको यूज कर लो, सिंपल। नेक्स्ट देखिए, हाँ जी, नेक्स्ट DI है, अलग से एक Line Chart है। आप देखो ये Line Chart देखो आप, सिंपल क्या है आपके पास में, सिंपल एक लाइन रिप्रेजेंट हो रही है और वो एक लाइन क्या रिप्रेजेंट कर रही है, यहाँ पे आप देख रहे हो कि the following line graph shows the percentage break breakup of the student studying in DPS Dehradun from level 6 to 10 in year 2019। 2019 के अंदर डाटा गिवन है 6 से लेके 10th standard के स्टूडेंट्स का। ओके, तो अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, the total number of students in level 6 and 9th together is what percent more than the total number of students in level 10। अब देखो इसको आप दो तरह से कर सकते हो। कैसे कर सकते हो कि पहले आप यहाँ पे फाइंड आउट कर सकते हो, यहाँ पे इसने कहा ना total number of students level 6 and 9th, 6 और 9th के टोटल स्टूडेंट्स। अब यहाँ पे एक और भी पॉइंट दिया गया है कि total number of student in the school is 2200, 2200 students है। तो आप पहले सिक्स्थ के स्टूडेंट्स फाइंड आउट करो, सिक्स्थ के है 20%, 20% मतलब 440 स्टूडेंट्स हो गए, ठीक है। इसी तरह से अगर हम देखें नाइन्थ के, नाइन्थ के हैं आपके पास में 18%, ठीक है। ऐसे फाइंड आउट कर सकते हो। ये और या क्या तरीका है कि हाँ जी है तो टोटल सारे का सारा किस में से, 2200 में से ही है, हाँ जी 2200 के अंदर से ही सिक्स्थ के हैं, ठीक है, इसी में से ही सेवन्थ है, इसी में एट्थ है, इसी में से ही टेंथ है। तो आप डायरेक्ट परसेंटेज को परसेंटेज में से ना माइनस कर लें, ज़्यादा ईजी हो जाएगा, ठीक है, ज़्यादा इजी हो जाएगा। तो अगर हम सिक्स्थ और नाइन्थ का अगर देखें तो सिक्स्थ और नाइन्थ का टोटल कितना हो जाएगा आपके पास में, सिक्स्थ और नाइन्थ, ये दिस इज 36, uh, 38, ओके। और अगर हम 10 का देखें, 10% ऑफ टोटल, 38% ऑफ टोटल। और अगर हम 10th क्लास का देखते हैं, this is 12% of total. Now the question is कि what percent more sixth and tenth percent is what percent more than that the total number of students in 10th। तो आप यहाँ पे देख रहे हो आप कितना ज्यादा मोर है, कितना मोर है। यस, अगर हम देखें तो ये आ गया आपके पास में, अगर हम जस्ट वैल्यू फाइंड आउट करें तो कितना परसेंट ज्यादा है, ये 26% ज्यादा है, ठीक है। अब यहाँ पे आंसर 26% नहीं आएगा, बट इस बात का ध्यान रखना, हमने कंपेयर करना है किससे, 10th क्लास से कंपेयर करना है, 10th क्लास से कंपेयर करना है। तो यहाँ पे परसेंटेज कितना ज्यादा जा जाएगा, this will be 26 divided by 12 into 100। अगर कंफ्यूजन होती है तो पहले वैल्यूज निकाल लो आप, अगर आपको लगता है ना कि मुझसे कंफ्यूजन होगी तो वैल्यूज निकाल लो, ठीक है, अदरवाइज कंफ्यूज होने वाला तो यहाँ पे कुछ भी नहीं है। तो ये वैल्यू आ जाएगी आपके पास में बारह दूनी चौबीस, दो बच गया, ठीक है, बारह एकम बारह, सिक्सटी सेवन परसेंट के नियर बाई वैल्यू आ जाएगी। हाँ जी, कोई कंफ्यूजन? ऐसे भी कर सकते हो, मैं अभी आपको बताया। देख, देखो बेटा सिंपल, ये कितना है फोर फोर्टी स्टूडेंट्स आगे, ठीक है। यहाँ से अगर हम देखें तो ये हो गया अठारह दूनी छत्तीस, छत्तीस और तीन, ये हो गया अठारह दूनी छत्तीस, तीन, अठारह दूनी छत्तीस और तीन उनतालीस, ठीक है, इतना ही आएगा, यस। और उसके बाद में ये है बारह परसेंट, बारह दूनी चौबीस, बारह दूनी चौबीस और दो छब्बीस, इन दोनों का टोटल करोगे। दूसरा क्या मेथड है, इन दोनों का टोटल करोगे, इसमें से इतना माइनस करोगे, मतलब इतना ज़्यादा है, फिर वो जो वैल्यू आएगी वो divided by this into hundred करोगे तो उससे भी आपका आंसर आ जाएगा। बट उसके अंदर देखो कैलकुलेशन कितनी ज़्यादा बढ़ जाती है। जब भी आपके पास में इस तरह से डाटा, यही सेम जो क्वेश्चन है ये आपका पाई के फॉर्म में भी हो सकता है, क्योंकि सारा का सारा जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो किसमें, परसेंटेज के अंदर है। डन, क्लियर? इसमें कोई भी डाउट हो किसी को भी, मैंने दोनों मेथड बता दिया आपको। नेक्स्ट देखिए क्या कह रहा है कि if the level six the ratio of the boys to girl is six ratio five, if in level six ratio of boys and girls is six ratio five and the total number of girls in sixth is fifty less than the total number of girls in level seventh, then find the ratio of the total number of boys in level six and seven. Boys की रेशियो फाइंड आउट करनी है आपको, यस, बॉयज की रेशियो फाइंड आउट करनी है। तो आप पहले देखो कि सिक्स्थ के अंदर कितने स्टूडेंट है, सेवन्थ में कितने स्टूडेंट है। सिक्स्थ के अंदर अगर हम देखें तो यहाँ पे देखिए सिक्स्थ के अंदर कितने स्टूडेंट है, हाँ जी ट्वेंटी टू हंड्रेड का ट्वेंटी परसेंट कितना हो गया, फोर फोर्टी हो गया। पता चल गया कैसे आया, ठीक है। अब अगर सेवन्थ में देखें तो कितना स्टूडेंट है, पैंतीस परसेंट, पैंतीस परसेंट मतलब कितना हो गया, पैंतीस दूनी सत्तर, सात सौ सत्तर स्टूडेंट है। डन। अब उसने कहा है कि सिक्स्थ क्लास के अंदर boys to girl ratio, boys to girl ratio कितनी है, सिक्स रेशियो फाइव है, ठीक है। टोटल स्टूडेंट्स कितने हैं, चार सौ चालीस है। तो हमें यहाँ से पता चल गया कि हाँ जी इलेवन इज इक्वल टू क्या हो गया, फोर्टी, तो ये हो गया चार से चार ठीक है चौबीस और चार पाँच बीस, ठीक है। That means कि बॉयज कितने हैं यहाँ पे आपके पास में, यस बॉयज हैं आपके पास में टू फोर्टी और गर्ल्स कितनी है टू हंड्रेड है। यहाँ तक किसी को कोई डाउट? बिल्कुल क्लियर। अब उसने क्या कहा है कि जो सेवन्थ क्लास है, जो सेवन्थ क्लास है इसके अंदर गर्ल्स कितनी है, fifth, girls in sixth class is less than fifty less than seventh, ठीक है। That means कि अगर मैं सेवन्थ क्लास की गर्ल्स की बात करूं तो गर्ल्स कितनी होगी आपके पास में, टू फिफ्टी होगी। टोटल स्टूडेंट्स कितने हैं सेवन्थ के अंदर, सेवन सेवेंटी है। That means कि बॉयज कितने हो गए, यस बॉयज कितने हो गए, ये दिए हो गए आपके पास में पाँच सौ बीस हो गए।
अब हमने फाइंड आउट क्या करना है, सिक्स सेवन्थ के बॉयज की रेशियो फाइंड आउट करनी है। सिक्स्थ और सेवन्थ क्लास के बॉयज की रेशियो फाइंड आउट करनी है आपको। तो सिक्स्थ के अंदर बॉयज कितने हैं, 240, ये देखो हमने फाइंड आउट किया था। और सेवन्थ के अंदर कितने हैं, 520। ओके, तो ये हो गया आपके पास में, हाँ जी ये आ गया आपके पास में, 4 से चला जाएगा, हम्म, 6 से, चार छः के चौबीस और चार एकम चार, चार दिया बारह, सिक्स रेशियो थर्टीन। हाँ जी बताओ कोई डाउट इसके अंदर, क्लियर? देखो आपके पास में सिक्स क्लास का रेशियो गिवन था, उसके बाद सेवन्थ क्लास की गर्ल्स आपको बताई हुई थी कि 50 ज़्यादा है, तो गर्ल्स हमें पता है, सेवन्थ क्लास का टोटल आपको पता है, वहां से हमने बॉयज फाइंड आउट कर लिया, दोनों का रेशियो फाइंड आउट कर लिया, सिंपल। यस नेक्स्ट देखते हैं। हाँ जी ये तो हो गया था आपका, हाँ ये भी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। यस नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखिए, यस दिस इज इन 2020। अभी ये जो डाटा है ये कब का है, 2019 का डाटा गिवन है, ठीक है। अभी यहाँ पे क्वेश्चन में कह रहा है in 2020 the total number of students in sixth and seventh is increased by 10%। Six और सेवन्थ का जो स्टूडेंट है वो कितना बढ़ गया, टेन टेन परसेंट बढ़ गया है, ठीक है। And the total number of students in eighth is decreased by 20%, और जो एट्थ है, एट्थ के स्टूडेंट कितने कम हो गए, 20% कम हो गए, ठीक है। Now find out the difference between the total number of students studying in sixth and seventh together in 2020 to that of total number of student in 8th 2020. That means कि पहले मुझे ये फाइंड आउट करना है 2020 के अंदर सिक्स्थ, सेवन्थ और एट्थ के अंदर अभी कितने स्टूडेंट हैं, ठीक है ना, 2020 के अंदर कितने स्टूडेंट्स हैं, पहला काम यही है। अब देखो सिक्स्थ क्लास के अंदर देखो आप 2020 के अंदर अगर हम सिक्स्थ क्लास की बात करते हैं तो सिक्स्थ क्लास के अंदर क्या था, पहले कितने स्टूडेंट थे सिक्स्थ के अंदर, यस 220। इसके अकॉर्डिंग अगर हम देखते हैं 20% तो 440 स्टूडेंट्स था अपने पास में। अभी 10% इंक्रीज हो गया, दैट मीन्स कि 440 से हमारे पास में 10% इंक्रीज हो गया, यही कह रहा है। या आप सीधा ये कह सकते हो कि भाई 44 स्टूडेंट्स बढ़ गए, जब 44 स्टूडेंट्स यहाँ पे बढ़ गए हैं तो कितना हो गया, 484 हो गए, ठीक है, हाँ जी। और ऐसे भी कर सकते हो जैसे आप लोगों को बेटर लगे, 484 स्टूडेंट्स हो गए। देन इसी तरह से अगर हम देखें कि यहाँ पे कितने थे, 770 स्टूडेंट्स थे, 77 और बढ़ गए, कितने हो गए, 7 और 7 14, 847 स्टूडेंट्स हो गए।
या आप ऐसे कह सकते हो, दोनों मेथड बता रही हूँ मैं आप लोगों को, जैसे आप लोगों को बेटर लगता करना वैसे कर सकते हो। टेन परसेंट सीधा है ना सेवेंटी सेवन, ठीक है, तो यही किया है। यहाँ पे ऐसे भी कर सकते हो आप इसको, सेवन सेवेंटी, टेन परसेंट बढ़ गए मतलब एक सौ दस परसेंट हो गए, कितना आ गया सेवन सात और सात चौदह, कितनी आएगी वैल्यू एट फोर्टी सेवन आ गया, ठीक है। अब हम बात करते हैं एट्थ क्लास की। एट्थ क्लास के अंदर क्या कह रहा है, हाँ जी एट्थ क्लास के अंदर क्या कह रहा है, ट्वेंटी परसेंट कम हो गए। पहले कितने थे, पंद्रह परसेंट थे, पंद्रह परसेंट थे मतलब कि कितने थे आपके पास में, यस ये हो गया आपके पास में पंद्रह से हो गया पंद्रह दूनी तीस, तीस, तीन सौ तीस स्टूडेंट थे, तीन सौ तीस स्टूडेंट्स थे। और अभी यहाँ पे अपने पास में कितने रह गए, अभी यहाँ पे कह रहा है कि इसके बीस परसेंट कम हो गए, बीस परसेंट कम हो गए, दैट मीन सिक्सटी सिक्स स्टूडेंट्स कम हो गए। ये हो गया आपके पास फोर और ये हो गया आपके पास सिक्स, टू, टू सिक्सटी फोर हो गए, ठीक है। या फिर आप सीधा ऐसे भी कह सकते हो थ्री थर्टी है, ट्वेंटी परसेंट कम रह गए, दैट मीन्स कि एट्टी फोर हो गए, एट्टी परसेंट रह गए ना, डन। अब हमने करना क्या है, डिफरेंस फाइंड आउट करना है, किसका, सिक्स सेवन्थ, सिक्स्थ और सेवन्थ का टोटल का, और उसमें से हमने माइनस क्या करना है, एट्थ का। यही पूछा है उससे, क्या क्या difference between the total number of student six seventh, sixth और सेवन्थ का टोटल अगर हम करते हैं तो ये वैल्यू देखो आपके पास में कितनी आ गई, ठीक है, और एट्थ कितना है टू सिक्सटी फोर, तो कितना रह गया आपके पास में वन जीरो सिक्स सेवन, ठीक है। आंसर क्या आ जाएगा one zero six seven, B will be the correct answer. हाँ जी बताइए कोई डाउट इसके अंदर, क्लियर? आई होप सभी को क्लियर होना चाहिए। सिंपल था, क्या है, और यहाँ पे कह रहा है कि टेन टेन परसेंट इंक्रीज हो गया, हमने टेन टेन परसेंट इंक्रीज कर दिया। फिर क्या कह रहा है, हाँ जी फिर क्या कह रहा है वो कि आपके पास में जो एट्थ क्लास है उसमें ट्वेंटी परसेंट लेस हो गया, तो लेस कर दिया हमने, सिंपल, ओके। तो आज की क्लास के अंदर इतना ही डिस्कस करेंगे। आई थिंक line chart के अंदर कुछ कंसेप्ट तो क्लियर हुआ ही होगा आप लोगों का। अगर आप लोगों को लगता है कि वीडियो हेल्पफुल है, कहीं ना कहीं कुछ समझ में आ रहा है, तो वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे अपने फ्रेंड्स के साथ में, ठीक है। इसके अलावा जो फ्री वार्म अप कोर्स है उसके कोई चार्जेस नहीं है, आप उसको रजिस्टर कर सकते हो, प्रीवियस ईयर सीरीज को रजिस्टर कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है। Okay, so thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर। Thank you.